हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताऊंगा भाई आप अपने oppo mobile phone में apps को कैसे अपडेट कर सकते हैं। अगर आप oppo का मोबाइल फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही भाई इंफॉर्मेशन से भरी होने वाली है, क्योंकि भाई आज की वीडियो में आपको बता दूंगा कि apps को कैसे अपडेट किया जाता है। apps को अपडेट करना भाई बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि जो भी ऐप के अंदर नए फीचर ऐड होते हैं वो app update होने के बाद ही ऐड होते हैं। तो चलिए भाई करते हैं वीडियो की शुरुआत। आपको कर देना है काम, वीडियो कर देना है लाइक, चैनल पर नए हो चैनल कर लेना है सब्सक्राइब। भाई दो तरीके बताऊंगा आपको app update करने के, दोनों तरीके ध्यान से देख लेना। तो चलिए भाई आपको करना क्या है, आपको भाई Play Store अपने फ़ोन का ओपन करना है। अब app update करने के लिए भाई देखो यहाँ पे सर्च का एक होता है, तो यहाँ पर जो भी आपकी ऐप है, जैसे मैं लिखता हूँ यहाँ पे व्हाट्सअप, तो यहाँ पे आप सर्च करेंगे तो देखो यहाँ पर इस तरह ऐप आ जाएगी और उसके सामने यहाँ पे जैसे ओपन लिखा है, अगर अपडेट होगा तो यहाँ पर अपडेट लिखा हुआ आ जाएगा। चलिए अब यहाँ पर इंस्टाग्राम भी सर्च कर लेते हैं, देखते हैं इंस्टाग्राम में अपडेट है या नहीं। इसमें भी देखो ओपन आ रहा है। अब यहाँ पे करते हैं हम फेसबुक को सर्च, फेसबुक लिख दिया, चलिए इसको भी सर्च कर लेते हैं। देखो इसमें भी ओपन आ रहा है। तो मेरी ज़्यादातर ऐप जो है भाई अपडेट है। गूगल सर्च करते हैं, देखते हैं किसी में मिलता है गूगल, तो यहाँ पे इसको देखते हैं, इसमें देखो इसमें अपडेट आया हुआ है। तो इस तरह जिस ऐप में अपडेट होता है उसमें यहाँ पे आपको अपडेट दिखा हुआ मिल जाएगा, आपको खाली दबा देना है, अपडेट हो जाएगा। तो भाई ये तो हो गया एक तरीका, ठीक है। इसमें एक एक को सर्च करना पड़ता है। आप एक दूसरा तरीका बताता हूँ जिसमें सारी ऐप को आप एक साथ अपडेट कर लेंगे। उसके लिए देखो आपको यहाँ ऊपर कोने में जो प्रोफाइल दिखता है इसके ऊपर क्लिक करना होगा, ठीक है। मैं क्लिक करता हूँ, क्लिक करके ये देखो भाई इस तरह से आपका अकाउंट आ जाएगा। मैंने थोड़ा सा ऊपर ईमेल आईडी लिखी है, उसको मैंने हाइड कर लिया। देखो ऐसे इस तरह से गूगल अकाउंट आपको लिखा हुआ मिलेगा और नीचे लिखा होगा मैनेज ऐप एंड डिवाइस, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। अब देखो जैसे ही क्लिक करोगे, अब देखो यहाँ पर आपको सारे अपडेट्स दिख जाएंगे। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है अपडेट अवेलेबल, 41 ऐप में अपडेट है। या तो आप बिना देखे अपडेट कर सकते हैं या फिर आप सी डिटेल्स पे जाके अब देखिए यहाँ पर सारी ऐप्स आपको दिख जाएंगी जिनके अंदर अपडेट आया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे अपडेट के बाद देखो आप एक साथ अपडेट ऑल कर देंगे, अपडेट ऑल एक साथ हो जाएगी। पर इसमें आप क्या कर सकते हैं, अपडेट करने भाई आपका नेट भी खर्च होता है, तो आपको क्या करना है, आप जो ऐप यूज़ करते हैं उनको यहाँ से अपडेट कर लेते हैं, बाकी जिनको आप यूज़ नहीं करते उनको आप छोड़ देना, ठीक है। तो जिनको आप यूज़ करते हैं क्या उन्हीं को अपडेट कर लें। और एक साथ अगर आप सारी आपके पास वाईफाई कनेक्ट है या नेट आपके पास ज़्यादा बचा हुआ है तो आप सारी को भी अपडेट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इसमें नए फीचर ही ऐड होंगे, कुछ नुकसान होने वाला नहीं है। तो भाई जो भी oppo mobile use कर रहे हैं वो आराम से इस तरीके से अपनी apps को अपडेट कर सकते हैं।